अस्सलाम वालेकुम। आज की recipe है famous traditional Japanese dora cake, जिसमें दो pancake के अंदर एक फीलिंग्स होते हैं और ये फेमस कार्टून कैरेक्टर डोरेमोन की भी बहुत ही FAVOURITE CAKE होते हैं। तो चलिए आज हम इसे घर में बनाएं। तो यहाँ पर एक मिक्सिंग बोल ले लिया और इसमें हम दो अंडे तोड़ के ले लेंगे। और ये केक जो है वो बच्चों की भी बहुत ही FAVOURITE CAKE होते हैं। तो इसके साथ अभी हम ऐड करेंगे हाफ कप यानी 130 ग्राम पाउडर शुगर। चीनी को बस एक बार हम मिक्सर में चला लिया। साथ में ऐड करेंगे एक टीस्पून VANILLA ESSENCE और इन सबको हम अभी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है जब तक ना चीनी पूरा ही घुल जाए इसके अंदर। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे 1/4 कप रिफाइंड OIL। आप यहाँ पर बटर भी ऐड कर सकते हो। और फिर इसको भी इसके साथ अच्छी तरह से मिला लेना है। और इसमें अभी ऐड करेंगे एक कप यानी 130 ग्राम मैदा। आप यहाँ पर आटा भी ले सकते हो। साथ में जाएगा हाफ टी स्पून नमक। इसे भी एक बार मिला लेंगे इसके साथ। और फिर इसमें ऐड करेंगे हनी, जो कि 2 टीस्पून के आसपास है। अगर आपके पास हनी नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो, पर जो ट्रेडिशनल जापानीज़ dora CAKE होते हैं उसमें हनी का इस्तेमाल किया जाता है। और साथ में ऐड करेंगे लिक्विड मिल्क इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए। और लिक्विड मिल्क एक साथ में ज़्यादा ना डालें, धीरे-धीरे ऐड करना है। इस मिक्सर को आप जितनी अच्छी तरह से फेंटोगी उतना ही FLUFFY बनेगी आपकी pancake. तो इसे अच्छी तरह से फेंटना है और इसकी कंसिस्टेंसी पे ध्यान दें। और लास्ट में यहाँ पर ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच BAKING POWDER। यहाँ पर BAKING POWDER का ही इस्तेमाल करें और नहीं है तो आधा छोटी चम्मच बेकिंग सोडा की इस्तेमाल भी किया जा सकता है। और इसकी फाइनल कंसिस्टेंसी देखिए, ऐसे होना चाहिए। यहाँ पर एक पैन को हमने गरम कर लिया और पैन बिल्कुल भी ज़्यादा गर्म नहीं है, मीडियम हॉट है। उसमें बस कुछ ही ड्रॉप तेल को हमने ऐसे टिश्यू पेपर से ग्रीस कर लिया ताकि तेल इवनली स्प्रेड हो सके। और सेम साइज की pancake बनाने के लिए ऐसे एक चम्मच या तो फिर ऐसे मेजरिंग कप का इस्तेमाल करें और सेम अमाउंट का बैटर लें और इसे धीरे से डालें। और गैस की फ्लेम को मीडियम से लो पे रखना है, मीडियम से भी थोड़ा सा नीचे और लो से थोड़ा सा ऊपर रखना है। और 1 से 1.5 मिनट के बाद जब ऐसे बबल दिखे तब इसे एक बार पलट देना है। और दूसरे साइड को होने के लिए आपको छोड़ना है 30 टू 40 सेकेंड के लिए।
और फिर हम इसे उठा लेंगे और बाकी की pancake को भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। बस एक साइड में ऐसे बबल दिखने का वेट करेंगे। जब ऐसे बबल आ जाए तभी हम इसे पलट देंगे धीरे से। और फिर दूसरे साइड होने के लिए हम इसे थर्टी टू फोर्टी सेकेंड के लिए ही छोड़ेंगे और फिर इसे उठा लेना है। बहुत ही आसान है pancake बनाना, तो हर कोई इसे बना सकते हैं घर में, इतना मुश्किल भी नहीं है। देखिए कितना आसानी से बन जाती है हमारा dora cake. तो देखिए यहाँ पर हमने सारे pancake को फ्राई कर लिया। अब हम इसके अंदर फिलिंग भरेंगे और इसे dora cake बनाएंगे। तो सारे pancake को हमने ऐसे पलट लिया और इसके अंदर हम इसका चोको स्प्रेड लगा देंगे। आप कोई भी ब्रांड का चोको स्प्रेड का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके पास कोई भी चोको स्प्रेड नहीं है तो आप बाज़ार से कोई भी फ्लेवर की आपकी पसंद की चॉकलेट ख़रीदो और उसे मेल्ट करके इसके अंदर स्प्रेड कर सकते हो। और इसके अंदर की स्प्रेड आप अपनी मर्ज़ी से करें, जितना भी आपकी पसंद हो उस हिसाब से ही करें। तो यहाँ पर इसके ऊपर ऐसे चौको स्प्रेड लगा के दूसरा एक pancake से इसको कवर कर देंगे और इसे हल्का सा प्रेस कर लेंगे और ये हमारा dora cake बिल्कुल रेडी है। तो एक को काट के हम दिखाते हैं इसके अंदर का फीलिंग। देखिए कितना सॉफ्ट स्पॉन्जी बनी है, बहुत ही सॉफ्ट बनती है। देखिए इसके अंदर की फीलिंग्स भी देखिए, chocolatey fluffy and soft dora cake बनके बिल्कुल रेडी है। तो आज की recipe अगर आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो के नीचे लाइक बटन पे क्लिक करें और मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब करें।